नमस्कार, आप सभी का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आप सबके लिए गुल्लड़ यानी कि figkisabji बनाने वाली हूँ। आप सब में से कुछ लोग जानते होंगे, कुछ नहीं भी जानते होंगे। ये बहुत ही हेल्दी और एनर्जी से भरपूर सब्ज़ी होती है, इसलिए आपको ये जहाँ भी मिले आप इसे तुरंत ले लें और इसकी सब्ज़ी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। तो हमने यहाँ ढाई सौ ग्राम गुल्लड़ लिए हैं और इसे हमने पहले अच्छे से धो लिया है और इस तरीके से इससे एक एक हम अलग कर लेंगे। आप एक बार मेरे तरीके से gularkisabji बना करके ज़रूर ट्राई करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि ये सब्ज़ी आपको कैसी लगी। तो हमने सारे गुल्लड़ को तोड़ करके अलग कर लिए हैं। अब हम इसे कट करेंगे। इसे कट करने के पहले हमें एक बाउल में पानी ले लेना है, क्योंकि इसमें आयरन भरपूर मात्रा में होता है, तो जैसे ही हम कट करेंगे ये रेड हो जाएगा। तो इस तरीके से हम दो दो पीस इसे कट कर लेंगे। और अगर थोड़े बड़े गुल्लड़ हैं तो उसके अंदर सीड्स होते हैं, तो उस सीड्स को आप चाकू की सहायता से साफ़ कर लें। ये अभी छोटे-छोटे हैं तो इसमें सीड्स हैं नहीं, जिसमें सीड होंगे इस तरीके से हम साफ़ कर लेंगे। अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद है तो आप मेरे वीडियो को लाइक, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर, और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो उसे सब्सक्राइब ज़रूर करें और साथ में बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएं, जिससे कि मेरी अगली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो हमने यहाँ सारे गुल्लड़ कट कर लिए हैं और इसे दो बार साफ पानी से हम धो लेंगे। और हमने धोने के बाद इसे छान लिया है और इसे सबसे पहले हम बॉईल करेंगे। बॉईल करने के लिए एक प्रेशर कुकर हमने लिया, उसमें हम गुल्लड़ ऐड करेंगे और साथ में एक गिलास पानी ऐड करेंगे। और इसके साथ ही इसमें हमने हाफ टेबल स्पून नमक ऐड कर दिया और इसे दो से तीन प्रेशर आने तक हम पका लेंगे। और प्रेशर निकलने के बाद इसे हम खोल करके देख लेते हैं। ये देखिए हमारा गुल्लड़ बहुत ही अच्छे से बॉईल हो चुका है। तो अब हम इसे छान लेते हैं, जिससे कि इसका सारा पानी निकल जाए। इसे हमने छान लिया है। तो चलिए अब हम नेक्स्ट प्रोसेस की तरफ चलते हैं।
तो हमने उसी कुकर को साफ़ करके फिर से गरम कर लिया और इसमें ऐड करेंगे दो बड़े चम्मच सरसों का तेल। और तेल जब हमारा गरम हो जाएगा तो उसमें ऐड करेंगे आधा छोटा चम्मच जीरा। और जीरा के चटकने के बाद इसमें ऐड करेंगे एक इंच दालचीनी का टुकड़ा, दो लौंग, एक बड़ी इलायची जिसे हमने तोड़ लिया है। और इसके साथ ही इसमें ऐड करेंगे दो तेज़पत्ता और दो सूखी लाल मिर्च। और इन सभी मसालों को चटकने के बाद इसमें ऐड कर देंगे दो बड़े साइज़ का बारीक कट किया हुआ प्याज। और प्याज को ट्रांसपेरेंट होने तक हमें फ्राई कर लेना है। और जब इसका कलर ट्रांसपेरेंट हो जाएगा तो उस स्टेज पे इसमें ऐड कर देंगे एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। और इसे भी हम अच्छे से भून लेंगे। प्याज के साथ हमें इसे अच्छे से मिक्स करते हुए भून लेना है, जिससे कि इसका कच्चापन ख़त्म हो जाए। प्याज हमारा भून चुका है तो अब इस स्टेज पे हम ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक, साथ में आधा बड़ा चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक छोटा चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, इससे कि कलर बहुत ही अच्छा आएगा। और साथ में ऐड करेंगे दो बड़े चम्मच मीट मसाला। यहाँ हमने एवरेस्ट का मीट मसाला यूज़ किया है और इसे दो से तीन मिनट के लिए हम भून लेंगे। ये सूखे मसाले बहुत ही जल्दी भून जाते हैं तो इसलिए इसे हम बहुत ज़्यादा देर तक नहीं भूनेंगे। और मसाले हमारे भून चुके हैं तो इस स्टेज पे अब हम इसमें ऐड कर देंगे उबले हुए गुल्लड़। और एक से दो मिनट के लिए हम इसे मसालों के साथ अच्छे से मिक्स करके भून लेंगे। इसे इस तरीके से हल्के हाथों से लगातार चलाते हुए हमें सारे मसालों के साथ इसे मिक्स करना है। इसे भुनने में दो से तीन मिनट का टाइम लगेगा और ये सारे मसाले के साथ अच्छे से मिक्स हो जाएंगे। इसे भूनते हुए दो से तीन मिनट हो चुके हैं तो इस स्टेज पे अब हम इसमें ऐड कर देंगे पानी। जितनी हमें ज़रूरत होगी उसी अनुसार हम इसमें पानी ऐड करेंगे। अभी हमने आधा गिलास के लगभग इसमें पानी ऐड किया है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
और इस स्टेज पे अब हम इसमें ऐड कर देंगे एक चौथाई छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर और इसे भी इसमें मिक्स कर लेंगे। और इसमें पानी अभी थोड़ा कम लग रहा है तो थोड़ा सा पानी हमें और ऐड करना है। तो हमने आधा गिलास के लगभग और पानी ऐड कर दिया। तो पूरा हमने एक गिलास पानी इसमें ऐड किया है और अब इसका ढक्कन बंद करके दो प्रेशर आने तक हम पका लेंगे। जैसे ही दो विसिल आएगा, गैस का फ्लेम ऑफ कर देना और इसे ठंडा होने तक वेट करेंगे। यहाँ प्रेशर निकल चुका है। अब हम कुकर का ढक्कन खोल करके देख लेते हैं। आप देख सकते हैं हमारी सब्ज़ी बहुत ही अच्छी बन करके तैयार हुई है। आप इसे रोटी या चावल के साथ सर्व कर सकते हैं। आप इस सब्ज़ी को एक बार इस तरीके से बना करके ज़रूर ट्राई करें और अगर पसंद आए तो मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर करें। और ये देखिए हमारी सब्ज़ी सर्व करने के लिए रेडी है। आप इसे रोटी के साथ सर्व कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में।